दांतों के दर्द बहुती तकलिप दायक होते हैं कभी-कभी इतना तेज दर्द होता है कि आखों में से आसू आ जाते हैं और दांतों के दर्द करने के कौन-कौन से वज़ा होते हैं थोड़ा बहुत चलिये जान लेते हैं सबसे पहला करण यह हो सकता है कि जब भी हम खाना खाते हैं तो उसका अन अगर हमारे दांतों को गैप में चला जाए और लगातार 10-12 दिन वहाँ पर रह जाए तो वहाँ पर सरन पैदा करता है बाद में हमारे दांत सरने अलगते हैं इसके साथ साथ ज्यादा चॉकलेट खाने से भी हमारे दांत खराब होते हैं तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप दांतों के दर से छुरकारा पा सकते हैं यह बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है इसका असर आपको सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो सबसे पहले आपको यहां पर लेना है दोस्तों एक गिलास पानी पानी लेने के बाद आपको यहां पर लेना है दोस्तों फिटक्री को यह वही फिटक्री है जो आप सेविंग करते समय इसका प्रयोग करते हैं फिटक्री आपको बहुत यसानी से किसी भी किराने के दुकान पर मिल जाएगा और फिटकरी का ये नुसका बहुत ही पुराना है आप में से जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं सायद आप सभी लोग इसका बारे में जानते भी होंगे तो आपको यहाँ पर इसमें से हलका सट्टुकोडा डाल दीजिए पानी गरम होना चाहिए डाल दीजिए या फिर आप गरम पानी में इसे डाल करके उबाल भी सकते हैं और उसके बाद उबलने के बाद आप इस पानी से कुला कीजिए गरारा कीजिए इससे क्या होगा इसका जो तत्तो है वो आपके दातों के अंदर जाएग लासुन के अंदर एंटी माइक्रोबिल गुल होता है साथ ही इसके और भी बहुत सारे तत्व होते हैं जो दांतों के दल से निजाद दिलाते हैं तो आप यहाँ पर 4-5 लासुन की कलियों को लीजिए और इसके छिलके को निकाल दीजिए और इसे बहुत ही महीन आप पीस लीजिए तो हमने पहले से पीस करके यहाँ पर रखा हुआ है यह देखिए दोस्तों और नुस्का को बनाने के लिए आप यहाँ पर बहुत ही कम मातरा में इतनी मातरा में आप लीजिए 4-5 लासुन की कलियों को पीसेंगे तो इतनी ही मातरा यहाँ पर बनेगी और इसके बाद आपको यहाँ पर दूसरा चिल देना है यह दोस्तों सरसो का तेल आप यहाँ पर सरसो का तेल इसमें एक चमस की मातरा में डाल लीजिए इसके बाद आपको यहाँ पर इसमें तीसरा चिल देना है ये दूस्तो सफेद नमक, सफेद नमक हमेरे दानतों के दर्द को बहुती हद तक कम कर देता है इतनी मातरा में आप यहाँ पर सफेद नमक लीजिए और इन तीनों चीजों को अच्छे से मिलाइए मिलाने के बाद आप यहां पर लिजिए रूई रूई की साहयता से इस तरह से इसे लगाईए और जहां पर दांतों में दर्द हो रहा है वहां पर इसे रखिए देखेंगे चार से पांस मिट के अंदर ही दांतों का दर्द गायब हो जाएगा इसका इस्तमाल आप बार बार भी कर सकते हैं इससे कोई नुक्सान होने वाला नहीं है तो वीडियो के ऐसला कॉमेंट करें से ज़रूर बताइए हम आप सजल्दी मिलते हैं किसी और नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तो